जय श्री कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी शाम के साढ़े छः बज रहे हैं और मैं अपने बालों की स्ट्रेटनिंग कर रही हूँ क्योंकि आप लोग टाइटल से समझ ही गए हो कि मैं अपने फ्रेंड की शादी में जाने वाली हूँ। और मुझे कहीं भी जाना होता है ना, कोई भी शादी में, कोई पार्टी में तो मुझे अपने बालों का स्ट्रेटनिंग करना ही पड़ता है। सीरम लगा कर मैं अपने बालों को स्ट्रेट करती हूँ तभी जाती हूँ, क्योंकि मेरे बाल एकदम से रफ हो गए हैं, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। एक साल पहले मैंने अपने बालों की परमानेंट स्ट्रेटनिंग कराई थी, लेकिन दो तीन महीने में ही फिर से मेरे बाल कर्ल हो गए थे और बहुत ज़्यादा रफ भी हो गए थे, जैसे बाल थे उससे भी बेकार हो गए। जब तक मैं अपने बालों को स्ट्रेटनिंग कर रही हूँ, चलिए तब तक आप लोग को गिफ्ट दिखा देती हूँ कि मैं अपनी फ्रेंड की शादी में ले जाने के लिए क्या गिफ्ट ली हूँ। तो मैंने लिया है बैंगल बॉक्स। मुझे लगता है कि किसी के शादी में जा रहे हो, बर्थडे पार्टी में जा रहे हो या फिर कभी भी मिलने भी जा रहे हो और उसके लिए कुछ गिफ्ट लेके जा रहे हो ना, तो कुछ ऐसा गिफ्ट लो जो यूजफुल हो। ऐसा नहीं कि कुछ सौ पीस वाला गिफ्ट दे दो और फिर वो सौ पीस में ही पड़ा रहे और कुछ देर कुछ दिन बाद उसको फेंकना पड़ जाए। ऐसा गिफ्ट लो, हमेशा काम आए। तो मैंने बैंगल बॉक्स लिया है, ये बहुत ज़्यादा यूजफुल भी होता है, इसमें बैंगल्स रख दो, सेफ़ भी रहता है। तो ऐसा गिफ्ट दो जो हमेशा काम आए, तो इसलिए मैंने ये वाला गिफ्ट लिया। और ये बैंगल बॉक्स में मैं इसमें बहुत सारे बैंगल्स भी डाल दे रही हूँ, क्योंकि अभी नई नई शादी होती है किसी की भी तो बहुत सारे बैंगल्स की ज़रूरत होती है, जैसे कि बहुत सारे साड़ियाँ भी होती हैं तो उसमें मैचिंग लगा के काम चल जाता है। और जब नई नई शादी होती है, कोई भी दुल्हन होती है, तो उसको रेड कलर की और येलो कलर की चूड़ियों की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि ये किसी पे भी चल जाता है, रेड वाला तो किसी पे भी चल जाता है। तो इसलिए मैंने रेड और येलो कलर की चूड़ी इसमें डाल दी है और बस इसको मैं पैक करा लूँगी और गिफ्ट दे दूँगी अपने फ्रेंड को। तो बस यही हो पाया है, जल्दी जल्दी में मौका ही नहीं लगा कि कुछ और ले पाऊँ। तो फाइनली जल्दी से मैंने बालों में सीरम लगा के और स्ट्रेटनिंग भी कर ही लिया है, थोड़ा बहुत ही करी हूँ, बहुत अच्छे से नहीं कर पा रही हूँ। जब तक आप लोग गिफ्ट देख रहे थे तब तक जल्दी जल्दी से मैंने अपने बालों को स्ट्रेट कर लिया है। बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पाई हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे से करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी चाहिए, लगभग एक घंटे लगेंगे तब जाके बहुत अच्छे से हो पाएगा। और अभी मेरे पास उतना टाइम नहीं है क्योंकि अभी मेरी प्यारी सी छोटी सी बेटी गोदी में है और ये सब चीज़ों के लिए टाइम निकाल पाना मुश्किल है। ये तो खैर है कि मैं अपने मायके में हूँ और ये सब चीज़ों के लिए थोड़ी बहुत टाइम निकाल भी लेती हूँ। तो चलिए जल्दी जल्दी से मैं रेडी भी हो गई हूँ। ये वाला सूट पहना है मैंने, ये वाला जो सूट देख रहे हैं आप लोग, अगर आप लोग मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो आप लोग को याद होगा कि ये मैंने पिछले साल होली में पहना था और ये अभी मुझे अलमारी में सामने दिख गया। इसको प्रेस करने का भी कोई झमेला नहीं था तो इसको मैंने फटाफट से पहन लिया है। अदरवाइज़ और कोई सूट पहनती, अगर कॉटन वाला सूट पहनती तो उसको प्रेस भी करना पड़ता, लेकिन ये सिल्क मटेरियल टाइप का है तो इसको प्रेस करने का उतना झमेला नहीं था। तो फटाफट से मैं रेडी हो गई हूँ और बस निकल गई हूँ। अभी मैं किसके साथ जा रही हूँ तो मेरी नेबर है, मेरी फ्रेंड है बगल की, उसी के साथ जा रही हूँ। उसकी मम्मी भी जा रही है, सब लोग जा रहे हैं उसके घर से। और ये मेरी छोटी सी प्यारी सी बेटी, इसको मैं छोड़ के जा रही हूँ और मुझे इस टाइम पे कैसा लग रहा है मैं ये बता नहीं सकती। बेबी को मैं उसके नानी और मौसी के पास छोड़ के जा रही हूँ। मन तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा है जाने का, लेकिन फिर भी बगल में ही जाना है और ज़्यादा देर के लिए नहीं जा रही हूँ, सिर्फ एक घंटे के लिए ही जा रही हूँ। इसीलिए सोचे कि चलो चली जाती हूँ। पापा भी आ रहे हैं, पापा कुछ काम से गए थे बाहर मार्केट, तो वही आए हुए हैं अभी। और बस मैं अभी निकल रही हूँ, सिर्फ एक घंटे में आ जाऊँगी, बस बगल में ही जाना है, ज़्यादा दूर नहीं जाना है। और अपनी फ्रेंड के साथ जा रही हूँ।
यहाँ पे अभी हम लोग पहुँच चुके हैं अपने फ्रेंड के घर और यहाँ पे जैसे ही हम लोग पहुँचे ना, यहाँ पे द्वार पूजा चल रही थी, बहुत ज़्यादा भीड़ लग गया था। मैं सोची थी कि जाऊँगी और अपने फ्रेंड को गिफ्ट दूँगी, उनसे थोड़ी सी बातें करूँगी और उसके बाद चली आऊँगी। लेकिन जैसे ही हम लोग पहुँचे द्वार पूजा होने के लिए, आगे बारात लेके आगे सब लोग, तो यहाँ पे बाराती आ चुका है और द्वार पूजा चल रही है, दूल्हे राजा नीचे बैठे हुए हैं। मैं छत पर से देख रही हूँ क्योंकि इतना भीड़ में हम लोग कैसे जाके देख सकते हैं, इसीलिए आप लोगों को कुछ भी क्लियर नहीं दिख रहा होगा। और वैसे भी मैंने अपने फ्रेंड से परमिशन भी नहीं लिया था कि वीडियो बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ, इसलिए मैंने ज़्यादा क्लोजअप कुछ भी नहीं किया क्योंकि शायद सबको पसंद नहीं आती है ना। वैसे तो मैंने उनसे पूछा ही नहीं तो मुझे नहीं पता अच्छा लगता लेकिन बुरा लगता, लेकिन फिर भी बिना पूछे कुछ भी नहीं करना चाहिए। और ये है मेरे फ्रेंड, नेवर फ्रेंड, जो आप लोग देखे कि इसी के साथ मैं आई थी, इसकी मम्मी भी आई है, इसकी भाभी भी आई है, मतलब इसके फैमिली से सब लोग आए हुए हैं, लेकिन मैं सिर्फ अकेले आई हूँ इसी के साथ। और ये भी मेरे साथ जल्दी ही चली जाएगी। अभी मैं यहाँ पे कुछ कुछ बोल रही थी लेकिन पीछे डीजे बज रहा है ना, तो कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था, इस वजह से मुझे म्यूट करना पड़ा और फिर मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ। काश कि आप लोग को सुनाई देता है कि हम लोग क्या क्या बात करें, क्योंकि बहुत हंसी मजाक कर रहे थे हम लोग। और बस यहाँ पे अब जयमाला होने लगी है, द्वार पूजा हो चुका है और द्वार पूजा होने के बाद जयमाला हो रही है। और गांव में इतना ज़्यादा भीड़ होता है ना, देखिए कितना ज़्यादा भीड़ है, सब फोटो लेने के लिए परेशान है, सब अपना अपना फ़ोन निकाल के फ़ोटो लेने के लिए ढकलम ढकली कर रहे हैं, सब बहुत भीड़ होता है गाँव में। तो बस हम लोग छत पर से ही ऐसे थोड़ा थोड़ा देख रहे हैं, बहुत क्लियर कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन जो भी थोड़ा बहुत दिख रहा है वही देख रहे हैं हम दोनों और आपस में कुछ कुछ बातें कर रहे हैं। मैं सोची थी कि एकदम तुरंत ही भागूंगी यहाँ से, और मैंने इसको भी बोला था, अपने फ्रेंड को भी बोला था कि चलना, लेकिन हम लोग तुरंत आ जाया जाएगा, ज़्यादा देर रुका नहीं जाएगा। तो ये भी बोली थी कि हाँ ठीक है, बेबी को छोड़ के जा रही हो तो चलो हम लोग थोड़ी देर में ही आ जाएंगे, लेकिन फिर निकलना हो ही नहीं पाया, द्वार पूजा होने लगी, फिर उसके बाद अभी जयमाला हो रही है। और मैं बार बार वीडियो कॉल करके अपनी बेबी को देख रही हूँ, बेबी अपनी मौसी के साथ, चांदनी के साथ खेल रही है, लेकिन पता है आंखों में बार बार आंसू आ जा रहे थे। इस तरह से इसको पहली बार छोड़ के आई हूँ, मतलब जब से बेबी जन्म ली है, अभी तो सिर्फ एक महीने की है, कभी भी मैं कहीं भी छोड़ के इसको नहीं गई हूँ। ये फ़ोटोथेरेपी के लिए जाती थी जब इसका जन्म हुआ था, उसी टाइम आप लोगों को याद होगा कि इसको जॉन्डिस हो गई थी, फ़ोटोथेरेपी के लिए बेबी जाती थी ना, तो उस टाइम पे भी मेरा मन बिल्कुल भी नहीं लगता था, बहुत रोना आता था, जबकि इसके पापा लेके जाते थे और साथ में इसकी नानी भी जाती थी, फिर भी मुझे रोना आता था कि पता नहीं कैसी होगी क्या होगी। लेकिन अभी मैं खुद इसको छोड़ के आई हूँ ना, तो इतना ज़्यादा बुरा लग रहा है कि कभी कभी मैं देख रही तो आंखों से आंसू आ जा रहे हैं। लेकिन मैं बस यही सोच रही हूँ कि जल्दी से जयमाला हो, जल्दी से जयमाला ख़त्म हो, भीड़ ख़त्म हो यहाँ पे, उसके बाद मैं यहाँ से जल्दी जल्दी निकलूँ। तो अभी यहाँ पे नीचे जयमाला चल रही है, दूल्हा दुल्हन लोग खड़े हैं, कुछ भी क्लियर नहीं दिख रहा है क्योंकि जब हम लोग यहाँ से सामने से खिड़की से, सॉरी छत से देख रहे थे तो क्लियर नहीं दिख रहा था, तो आप लोगों को कहाँ से दिखेगा। लेकिन मैं आप लोगों को शादी दिखा भी नहीं रही हूँ, उसके लिए सॉरी। मैं सिर्फ ये दिखा रही हूँ आप लोगों को कि हाँ मैं फ्रेंड की शादी में आई हूँ और इस टाइम पे मुझे कैसा फील हो रहा है। अपने बच्चों को छोड़ के जाना कहीं भी बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, और वो भी इतना छोटा बच्चा हो तो वो तो और ज़्यादा बुरा लगता है। और मैंने अपने Husband को बताया भी नहीं है कि मैं जा रही हूँ, क्योंकि अगर बताती तो शायद वो गुस्सा होते। और बस जयमाला हो चुकी है और हम लोग खाना खाए। खाना खाने का भी मेरा मन नहीं था, लेकिन मेरी फ्रेंड ने ज़बरदस्ती बोला कि जल्दी जल्दी खा लो तो अभी हम लोग निकल गए हैं। ये सपना है चांदनी की फ्रेंड। और बस अब हम लोग यहाँ से निकलने ही वाले थे, तब तक मैंने फिर से चांदनी को वीडियो कॉल किया बेबी को देखने के लिए कि रो तो नहीं रही है ना। तो चांदनी ने कहा कि दीदी रो नहीं रही है, तुम आराम से आओ, मैं इसको अच्छे से संभाली हूँ। और बीच में इसको भूख भी लग गई थी तो भाभी ने यानी कि बेबी की मामी ने इसको फिट भी करा दिया था। और मम्मी और चांदनी भाभी सब लोग मिलके देख रही हैं और एक घंटे मैं यहाँ पर रुकी थी, लेकिन मन बिल्कुल भी नहीं बार बार वीडियो कॉल करके लगभग तीन चार दिन, सॉरी तीन चार बार मैंने वीडियो कॉल करके देखा। और उसके बाद मैंने अपनी फ्रेंड को बोला कि चलो जल्दी से यहाँ से भागा जाए, क्योंकि मेरी बेटी रो रही होगी मैं भी और मेरा मन भी नहीं लग रहा है। तो ये हमारा गाँव है, जो मेन गाँव है ना, उधर ही मेरी फ्रेंड का घर था जिसके शादी में मैं गई थी। लेकिन हम लोग का जो घर है ना वो एकदम से उधर है, मतलब आउटसाइड एरिया में है, तो उधर का मतलब उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन फिर भी जो है सो है। लेकिन हम लोग का गाँव जो है वो बहुत अच्छा है, लेकिन हम लोग गलत एरिया में है। तो अभी मैं फ्रेंड के साथ घर आ गई हूँ और बस अभी चलिए देखती हूँ कि बेबी कैसी है। मन एकदम ख़राब लग रहा है, अजीब लग रहा है कि मतलब क्यों मैं उसको छोड़ के गई थी, गिल्ट भी फील हो रहा था। सिर्फ एक घंटे के लिए गई थी, अंकित मेरे साथ गया था, तो अंकित और मैं अभी हम दोनों आ चुके हैं। और चलिए देखते हैं, देखिए बेबी यहाँ पे अपनी मौसी के गोदी में बैठी हुई है, सोई हुई है और मम्मी उधर सोई हुई है। लेकिन फिर भी पता नहीं कि मुझे बहुत गिल्ट हो रहा था, ऐसा लग रहा था मैं इसको क्यों छोड़ के गई, लग रहा था जैसे मैंने बहुत बड़ा गलती कर दिया, बहुत बड़ा पाप कर दिया है मैंने। और अभी जल्दी से मैंने ड्रेस चेंज किया है और बेबी को गोदी में ले लिया है। मैं वॉइस ओवर पे क्या क्या बोल रही हूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है। एक्चुअली मैं कुछ बोलना चाहती हूँ और बोल कुछ और देती हूँ, मतलब फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर पाती हूँ। अगर से सामने से बात करती, फेस टू फेस बात करती तो अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करती आप लोगों के साथ, लेकिन फिर वॉइस ओवर पे बोलना मतलब बेबी मेरी गोदी में होती है या फिर इधर उधर से कुछ ना कुछ चलते चलते रहता है, तो फिर मैं भूल जाती हूँ कि मुझे क्या बोलना है। अभी बेबी को मैं गोदी में लेके बैठी हुई हूँ और पता है मैंने अपने हस्बैंड को कॉल किया तो उनको बताया मैंने कि मैं अपनी फ्रेंड की शादी में गई थी एक घंटे के लिए बगल में ही, तो वो गुस्सा हो गया कि तुम कैसे जा सकती हो बेबी को छोड़ के।
लल्ला दूध पीबू लल्ला दूध पीबू लल्ला लल्ला उठ जा उठ जा लल्ला दूध पी लो लल्ला उठ के दूध पी लो बेटा लल्ला लल्ला उठ के दूध पी लो लल्ला बच्चा उठ के दूध पी लो दूध पी के फिर तुझ हा लल्ला तोरा के छोड़ के चल गए रहे।
तो फिर मुझे और ज़्यादा गिल्ट फील होने लगा कि हाँ सच में मैं कैसे जा सकती हूँ, मुझे नहीं जाना चाहिए था इतनी छोटी बेटी को छोड़ के। बट मम्मी बोली कि जाओ तुम, मतलब मैं एक घंटे देख लूँगी आराम से, तुम जाओ अपनी फ्रेंड के साथ मिल के आओ। तो फिर मैं चली गई। मम्मी और चांदनी बोली कि हम लोग बेबी को देखेंगे, जाओ दीदी तुम, क्योंकि बार बार तो मौका मिलता नहीं है, बार बार तो हम लोग अपने मायके में रहते नहीं हैं। तो छोड़ के गई तो लेकिन मुझे तो बुरा लगा और मेरे हस्बैंड फिर फ़ोन पे लड़ाई भी हो गई हम दोनों की।
अब ना जिम छोड़ के कभी ना जिम बाबू को छोड़ के अपन।
तो फिर पता नहीं कि वो बोल दिए कि तुमको नहीं जाना चाहिए था छोड़ के, मेरे हस्बैंड बोल दिए।
उठ के दूध पी लो दूध पी लो उठ के।
तो मुझे सच में और ज़्यादा गिल्ट फील होने लगा कि नहीं सच में मुझे नहीं जाना चाहिए था, कैसे मैं इतनी लापरवाह हो सकती हूँ कि अपनी इतनी छोटे से बेटी को छोड़ के जा सकती हूँ। लेकिन अब तो चली गई थी तो क्या कर सकती थी, अब आके अफसोस ही करती तो क्या हो जाता। लेकिन हस्बैंड मेरे फ़ोन काट दिए गुस्सा में कि जाओ मुझे नहीं बात करना तुमसे। लेकिन मैं, मेरी बेटी है, मैंने इसको पैदा किया है तो मुझे भी तो प्यार है। तो चलिए मिलती हूँ कल सुबह में और फिर आप लोग से बातें करते उसको सुला देती हूँ अभी। हाय गाइस, तो अभी दोपहर के एक बज रहे हैं और मैं आई हुई हूँ छत पे वाले रूम में वीडियो पे ब्लॉग पे वॉइस ओवर देने के लिए। और ये हमारी छुटकू मेरे गोदी में ही रह रही हैं, वॉइस ओवर करना ही नहीं दे रही हैं। देखिए अभी रोना शुरू हो गया जैसे ही ब्लॉग स्टार्ट की तो।
नहीं नहीं, मत रो बेटा, मत रो मत रो बेटा, मत रो। कितना भी कितना भी शांत कराने की कोशिश कर अच्छा रुक जा रुक जा रुक जा। फ़ीड करा दिया मैंने बेबी को, दूध पी के सो गई है, लेकिन अभी मैं फिर से स्टार्ट करूँगी वॉइस ओवर करना अपने ब्लॉग पे तो फिर से जग जाएगी और फिर से रोने लगेगी। बहुत मुश्किल होता है बेबी के साथ ये सब चीज़ें मैनेज करना। जब मैं व्लॉग बना भी लेती हूँ ना तो एडिटिंग नहीं कर पाती हूँ, वॉइस ओवर नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि बेबी करने ही नहीं देती है। बहुत मुश्किल होता है। फिर भी आप लोग नहीं समझते हो, प्लीज़ ब्लॉग को लाइक किया कीजिए। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी किया कीजिए, क्योंकि मुझे आप लोग के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तभी मैं इतना मेहनत करती हूँ, बेबी के साथ भी सब चीज़ें मैनेज करने की कोशिश करती हूँ। अभी मैं छत पे आई हूँ, ये एक स्टोर रूम है छत पर का, जहाँ पर मम्मी बहुत सारी चीज़ें रखी हैं। और यहीं पे आके मैं वॉइस ओवर करती हूँ, नीचे पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि सब लोग बोलते रहते हैं तो मैं किसको किसको चुप कराऊंगी। तो मैंने उसके चांदनी मौसी के साथ भेज दिया है नीचे, क्योंकि बेबी सो गई थी और मुझे वॉइस ओवर करने नहीं दे रही थी। जब मैं वॉइस ओवर कर रही थी, बेबी जग जा रही थी, रोने लग जा रही थी। चांदनी जब तक देखेगी, बेबी के साथ सोएगी, खेलेगी, तब तक मैं जल्दी जल्दी से ब्लॉग पर वॉइस ओवर कर लूँगी, एडिटिंग कर लूँगी और उसके बाद आप लोग के साथ शेयर कर दूँगी। आजकल मेरे ब्लॉग पब्लिश होने का कोई टाइम ही नहीं है। पहले था कि साढ़े बारह से एक बजे के बीच में मैं ब्लॉग पब्लिश कर देती थी, लेकिन जब से बेबी मेरे लाइफ में आई है कुछ भी नहीं मैनेज हो पा रहा है। तो प्लीज़ आप लोग समझना इन सब चीज़ों को। और आज मैं बाल धो के नहाई हूँ, इसीलिए मेरे बाल खुले हैं। आप लोग में से बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि अब बेबी हो गई है तो बाल खुला मत रखना, वरना बेबी अपने बाल, अपने सॉरी अपने उंगलियों से ऐसे बाल खींचेगी तो उसकी उंगली भी कट सकती है। तो thank you so much आप लोग सजेशन देते हो कि रवीना ऐसे नहीं ऐसे करना। और पिछले दो ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि बेबी को वैक्सीन लगी थी, जिसकी वजह से बेबी काफ़ी तकलीफ़ में थी और बेबी की तकलीफ़ देख के मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही थी। जो भी माएँ मेरा व्लॉग देखती हैं अपने बच्चों को पालते हुए, आप लोग ये सब चीज़ें सह रहे हो, ये सब वैक्सीन वगैरह जो भी चीज़ें सह रहे हो, उसके लिए दिल से बहुत बहुत ग्रैंड सैल्यूट, क्योंकि ये सब इतना तकलीफ़ में बच्चे को देखना और उसके बाद उसका पालन पोषण करना बहुत बड़ी बात है। मैं हमेशा सोचती हूँ कि आप लोग से फेस टू फेस बात करूँ, अपनी फीलिंग को शेयर करूँ, बट नहीं मौका मिल पाता है क्योंकि बेबी हमेशा गोदी में रहती है, कभी उसको फ़ीड कराना है, कभी रो रही है तो चुप कराना है, कभी उसके साथ खेलना है, तो आप लोग से बातें ही नहीं कर पाती हूँ। बस थोड़ा सा भी मौका मिला है तो जल्दी जल्दी आप लोग से बात कर ले रही हूँ। और आप लोगों ने ये भी देखा कि मैं फ्रेंड की शादी में गई थी, जाने का मन बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन बुलाई थी तो सोची कि अभी मायके में हूँ और सौभाग्य से तो ऐसा होता है कि मायके में हूँ और फ्रेंड की शादी है, जाने का मौका मिल रहा है। बस बगल में ही था, एक घंटा के लिए गई थी मम्मी और चांदनी के पास छोड़ के, लेकिन मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा था तो जल्दी जल्दी भाग गई फिर। और बस यही सब चल रहा है। अब बेबी के बिना बिल्कुल भी मन नहीं लगता है, यहाँ तक कि चांदनी और मम्मी, मेरी मम्मी बेबी को लेके सो जाती हैं तो वो भी मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। लगता है कब मैं बेबी को अपने पास अपनी गोदी में लेके सोऊं। और बस अभी थोड़ी देर में ब्लॉग जल्दी जल्दी एडिट करके जा रही हूँ नीचे। आज के लिए बस इतना ही। बाबा टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।